Hello Friends, आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है अनीश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो आज के वीडियो में मैं आपको Unboxing करके बताने वाला हूं CP Plus का cosmic series का बुलेट और डोम कैमरे का, और आपको CP Plus के guard plus series का बुलेट और डोम कैमरे का दोनों का आपको Unboxing करके बताऊंगा और साथ ही साथ दोनों का कंपैरिजन करके भी बताऊंगा कि कौन सा फीचर आपको किसमें ज़्यादा अच्छा मिल जाता है और प्राइस कितना है, मैंने इसको कहाँ से परचेस किया, कितने प्राइस में परचेस किया, आपको सारा कुछ इस वीडियो में देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट चाहता हूं, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे नए होंगे तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा और बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर दीजिएगा, इससे मेरे अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेगा। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको एक चीज़ बताना चाहता हूं, अगर आपको ये कैमरा लेना होगा तो इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। कहाँ दे दिया है? डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और साथ ही साथ अगर आपको इसका डिटेल Unboxing Video चाहिए तो उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इसका डिटेल Unboxing किया हूं मैं उसमें, ठीक है। इस वीडियो में मैं आपको शॉर्ट फॉर्म में आपको इसका Unboxing और कंपैरिजन करके बताने वाला हूं। तो चलिए अब हम करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये है CP Plus का cosmic series का डोम कैमरा, बुलेट कैमरा, और ये है guard plus series का CP Plus का है ये भी, और ये है डोम कैमरा और ये है बुलेट कैमरा। तो सबसे पहले हम करते हैं इसको अनबॉक्स, ठीक है। तो सबसे पहले मैं अनबॉक्स करता हूँ, इसको नहीं करता हूँ, पहले इसको करता हूँ। तो ये है CP Plus का cosmic series का dome camera. तो इसको हम करते हैं अनबॉक्स सबसे पहले, और आप देख सकते हैं आपको कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है ये कैमरा। बॉक्स को अब हम रख देते हैं साइड में। अब मैं आपको ओपन करके दिखाता हूं CP Plus का डोम कैमरा जो कि guard plus सीरीज का है। तो इसको हम बाहर निकालते हैं और इसको हम निकाल देते हैं साइड में और रख देता हूं इसको मैं यहाँ पे। अब मैं आपको Unboxing करके दिखाता हूं CP Plus का cosmic series का बुलेट कैमरा। तो ठीक है, तो अब हम करते हैं इसको ओपन और इसको ओपन करके रख देते हैं इसको साइड में, ठीक है। बॉक्स को रख दिए हम साइड में इसका भी। अब हम ओपन करते हैं guard plus series का बुलेट कैमरा। तो अब हम इसको भी निकाल देते हैं बाहर और इसको भी रख देते हैं हम साइड में और बॉक्स को रख दिए अब इधर। तो आप देख सकते हैं ये रहा cosmic series का बुलेट कैमरा और डोम कैमरा, और ये रहा guard plus series का डोम कैमरा और बुलेट कैमरा। तो आप देख सकते हैं डायमेंशन से आपको कोई ज़्यादा अंतर नहीं दिखाई दे रहा होगा, सिवा जो डोम कैमरा है इसका थोड़ा छोटा है और इसका बड़ा है। तो सबसे पहले मैं आपको कंपैरिजन करके बताता हूँ डोम कैमरा का। तो आप देख सकते हैं जो डोम कैमरा है आपको इसमें इस टाइप का वायर मिल जाता है ब्लैक कलर का, ठीक है, और इसमें आपको वाइट कलर का वायर मिल जाता है।
दोनों की वायर का अगर आप कंपैरिजन करेंगे, आप देख सकते हैं तो आपको इसका वायर काफ़ी पतला मिलता है और इसका काफ़ी मोटा मिलता है। और वहीं बीएनसी और डीसी कनेक्टर का भी क्वालिटी की बात करें तो आप देख सकते हैं आपको guard plus सीरीज़ का बीएनसी और डीसी कनेक्टर का क्वालिटी ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। ठीक है, ये तो रहा छोटा मोटा कंपैरिजन। अब मैं आपको इसका मेन कंपैरिजन करके बताता हूँ। ये जो cosmic सीरीज़ का जो आपका कैमरा है उसमें आपको I R L E D lights मिल जाता है, साइड में आप देख सकते हैं ये I R L E D lights मिल जाता है, ठीक। और बीच में आपको 2.4 मेगापिक्सल का आपको सेंसर मिल जाता है। सेम एज it is आपको इसमें भी 2.4 मेगापिक्सल का आपको सेंसर मिल जाता है बीच में, और आपको नीचे में मिल जाता है दो एलईडी लाइट। ये जो एलईडी है इसका खास बात ये है कि ये जो एलईडी के कारण आपका दिन में तो कलर रिकॉर्डिंग करता है, दिन में ये भी कलर रिकॉर्डिंग करता है और ये भी कलर रिकॉर्डिंग करता है, लेकिन जहाँ शाम होता है और रात होता है ये ब्लैक एंड वाइट में आ जाता है और ये आपका एज it is colour पे ही रहता है, क्योंकि इसमें आपको दो स्ट्रॉन्ग एलईडी लाइट मिलता है। और ये जो एलईडी लाइट है दोस्तों वो डिपेंड करता है, जितना डार्क होता है उतना लाइट का जो इंटेंसिटी है वो बढ़ते जाता है, ठीक है ना। तो ये ऑटो एडजस्टमेंट रहता है, जो सेंसर सेंस करके ऑटोमेटिक एडजस्ट कर लेता है उसको। वहीं अगर इसकी वेट की बात करें तो इसका वेट आपको थोड़ा ज़्यादा मिलेगा अगर आप कंपेयर करेंगे इससे CP plus के cosmic सीरीज से। तो अगर आपको रात में भी कलर रिकॉर्डिंग चाहिए तो आप इसको ले सकते हैं, काफ़ी ज़ोरदार कैमरा है दोस्तों, और ज़्यादा उतना एक्सपेंसिव भी नहीं है अगर आप कंपेयर करेंगे आपके cosmic सीरीज से तो, ठीक है। अगर आपको रात में भी वीडियो क्वालिटी कलर में चाहिए, फुल कलर में, तो आप इसको परचेस कर सकते हैं। और अगर आपको हैज़ it is simple, रात से आपको कोई मतलब नहीं है, ब्लैक एंड वाइट हो या कलर हो, तो आप इसको ले सकते हो, ठीक है। दोनों में आपको सेम सेंसर मिल जाता है, सेम कैमरा सेंसर मिल जाता है, ठीक है। इसमें भी 2.4 मेगापिक्सल डला है, इसमें भी 2.4 मेगापिक्सल डला है, बस अंतर आता है इसके I R L E D lights मिलता है इसमें, और इसमें आपको दो एलईडी लाइट्स मिल जाता है, ठीक है ना। और एक बात और, ये डोम कैमरा आप बाहर नहीं लगा सकते, ये जो डोम कैमरा को आप बाहर नहीं लगा सकते हो, ये ये वाटरप्रूफ नहीं है। लेकिन वहीं आप ये डोम कैमरा को आप बाहर लगा सकते हो, ये वाटरप्रूफ है, समझ गए ना। तो ये वाटरप्रूफ है तो इसका ये फ़ायदा है कि आप इसको इंडोर आउटडोर दोनों में ही लगा सकते हो, और इसको सिर्फ आप इंडोर में ही लगा सकते हो क्योंकि इसमें आपको वाटरप्रूफ नहीं मिलता। अब हम बात करते हैं इन दोनों के प्राइस के बारे में। तो अगर हम इसकी प्राइस की बात करें तो ये आपको साढ़े ग्यारह सौ से बारह सौ के आसपास में मिल जाएगा, है ना। प्राइस ऊपर नीचे होते रहता है, लेकिन मैं आपको एक अप्रॉक्स प्राइस बता रहा हूँ, ठीक। और वहीं इसका प्राइस आपको 1500 से आसपास में मिल जाएगा, 1500, साढ़े पंद्रह सौ, सोलह सौ के आसपास में ये कैमरा मिल जाएगा। दोनों में ही आपको दो साल का वारंटी मिल जाता है, दो दो साल का वारंटी, और दोनों में ही आपको 2.4 मेगापिक्सल का सेंसर दिया गया है, ठीक है। और दोनों का ही बॉडी एबीएस प्लास्टिक से बना हुआ आता है। तो आपको मैंने डोम कैमरे का पूरा डिटेल्स बता दिया। तो अभी हम रख देते हैं डोम कैमरा को बैक साइड में।
और अब हम ला लेते हैं ये कैमरा को फ्रंट में, बुलेट कैमरा को। तो अगर आप दोनों में कंपेयर करते हैं डायमेंशन का बुलेट कैमरा में, तो आपको कोई डिफरेंस नहीं मिलने वाला है। आप देख सकते हैं आपको कोई डिफरेंस नहीं मिलने वाला है। आप इसको पहचान एक ही तरीका से सकेंगे अगर आप दोनों को रख देंगे तो, सिर्फ ये वायर के कलर से, ठीक है। आपको guard plus सीरीज में वाइट मिल जाता है और cosmic सीरीज में आपको ब्लैक मिल जाता है। अदरवाइज आप देख सकते हैं दोनों में कोई डिफरेंस नहीं मिलता आपको। आपको मैं ऐसे दिखा देता हूँ, देखिए आपको कोई डिफरेंस नहीं मिलता। अगर आप आगे से देखेंगे तो आप guard plus सीरीज का है समझ जाएंगे, बट अगर आप इसको इस एंगल से देखेंगे, इस एंगल से, तो आपको कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा किसी में भी, ठीक है ना। तो ये आगे से आप देख सकते हैं आपको कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है ये guard plus सीरीज का कैमरा। ये है CP plus का cosmic सीरीज और ये है गार्ड सीरीज। दोनों में आपको 2.4 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है। इसमें आपको I R L E D lights मिल जाता है और इसमें आपको टू एल ई डी लाइट मिल जाता है। इस ये दो एल ई डी के लाइट के कारण ही ये कलर वीडियो कैप्चर कर सकता है और ये कलर वीडियो कैप्चर नहीं कर सकता, क्योंकि इसमें आपको I R lights मिलते हैं और इसमें आपको दो एल ई डी लाइट्स मिलता है। इसमें खुद का लाइट होता है, इस कारण ये कलर वीडियो कैप्चर कर सकते हैं और इसमें खुद का लाइट नहीं होता तो ये कलर वीडियो कैप्चर नहीं कर सकता, ठीक है। तो ये दोनों में ये डिफरेंस होता है। और आपको बात बताना चाहता हूँ, इसका वेट आपको ज़्यादा लगेगा ही, ठीक है ना, और इसका वेट आपको लाइट वेट लगेगा अगर आप कंपेयर करेंगे दोनों का। जैसे कि CP plus का dome camera और CP plus guard series का dome camera में आपको guard plus सीरीज़ का हैवी में मिलता है थोड़ा, वैसे ही आपको बुलेट कैमरा में भी ये हैवी में मिलता है। और ये जो दोनों कैमरा है ये दोनों वाटरप्रूफ के साथ आता है, ठीक है ना, चाहे वो cosmic सीरीज़ का हो बुलेट कैमरा, चाहे वो आपका guard plus सीरीज़ का बुलेट कैमरा हो, दोनों ही वाटरप्रूफ रेजिस्टेंस आता है। और ये भी आपका ये वाला जो guard plus सीरीज़ का ये वाटरप्रूफ आता है, इसका dome camera वाटरप्रूफ नहीं आता। अब हम बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो अगर आप cosmic सीरीज़ का बुलेट कैमरा की बात करें तो ये आपको तेरह सौ साढ़े तेरह सौ के आसपास में मिल जाएगा। और वहीं अगर आप guard plus सीरीज़ की बात करें तो ये आपको सोलह सौ के आसपास में आपको ये मिल जाएगा। तो ये चारों का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आपका जैसा रिक्वायरमेंट होता है आप उस हिसाब से ये कैमरा को परचेस कर सकते हैं। अगर आपको कम प्राइस में चाहिए, जो आपके guard plus सीरीज़ है, ये guard plus सीरीज़, इसका जो प्राइस है वो आपको तीन सौ चार सौ रुपये आपको ज़्यादा लगेगा अगर आप कंपेयर करेंगे तो प्राइस में, ठीक है। लेकिन अगर आपका रिक्वायरमेंट नहीं होगा कि रात को भी मेरे को कलर वीडियो चाहिए तो आप इसको परचेस कर सकते हो। ये तो काफ़ी अच्छा कैमरा है, दोनों में ही आपको दो दो साल का वारंटी मिल जाता है, कोई डिफरेंस नहीं है। कैमरा सेंसर भी सेम है, बस डिफरेंस होता है एलईडी लाइट का, ठीक है। और एक बात और बताना चाहता हूँ, इसमें आपको एलईडी लाइट मिल जाता है दो ठो, और इसमें आपको आईआर लाइट मिल जाता है। तो जो इसका पावर कंजम्पशन है ये थोड़ा ज़्यादा होता है, ये जो आपके guard plus सीरीज़ का पावर कंजम्पशन ज़्यादा होता है और इसका पावर कंजम्पशन कम होता है।
कंपेयर करेंगे आप guard plus सीरीज से तो काफ़ी कम होता है इसका पावर कंजम्पशन, क्योंकि इसमें आपको एलईडी लाइट नहीं मिलता और इसमें आपको एलईडी लाइट मिल जाता है और रात भर जलता है, तो इसका जो पावर कंजम्पशन आपको ज़्यादा लगेगा। और आपको मैं एक बात और बताना चाहता हूँ, आने वाले वीडियो में मैं आपको इनका वीडियो कंपैरिजन करके बताऊंगा। CP plus का cosmic series, CP plus का guard plus सीरीज का आपको वीडियो कंपैरिजन करके भी बताऊंगा और इसका नाइट विजन कैसा है और इसका नाइट विजन कैसा है, सारा कुछ का आने वाले वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तब तक आप मेरे चैनल पर जुड़े रहिएगा, सब्सक्राइब करके रहिएगा। तो दोस्तों आज का वीडियो बस यही था। आप बताइएगा ज़रूर कि आपको मेरा ये वीडियो कैसे लगा। अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि मैं आपके लिए इसी प्रकार का वीडियोस रोजाना लाते रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.